Hello and welcome to Sana's Rasoi. आज बनाएंगे हम litchi shake. Litchi shake बनाने के लिए मैंने 20 से 25 ये लीची ली है, थोड़े से आइस क्यूब लिए हैं, 5 चम्मच चीनी ली है। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और 2 गिलास ठंडा पानी लिया है। हम लीची का एक शरबत की तरह बनाएंगे इसको। इसमें दूध का यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम पानी यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम लीची को छील लेंगे इस तरह से, और उसके बाद हम इसका पल्प निकाल लेंगे। पल्प को हम एक नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से निकालेंगे। इसके सीड्स को अलग कर देंगे और पल्प को हम यूज़ करेंगे। इस तरह से हम पहले इसको छील लेंगे, फिर नाइफ़ की हेल्प से इसको पल्प को बाहर निकाल लेंगे और इसका जो सीड है उसको बाहर कर देंगे। ये मैंने सारी लीची का पल्प निकाल लिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार, इसके अंदर डाल देंगे ये सारी लीची। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चीनी और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके पहले हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। इसका लिड लगाएंगे। अब हम इसको पीस लेते हैं। अब मैं इसमें आइस क्यूब ऐड कर देती हूँ और एक गिलास पानी ऐड कर देंगे। लिड लगा के फिर से मिक्स कर लेंगे इसको। अब मैं इसमें ये दूसरा गिलास पानी भी ऐड कर देती हूँ। एक बार और इसे मिक्स कर लेंगे।
ये हमारा litchi shake रेडी हो गया है। मैं इसे छलनी से छानकर डायरेक्ट गिलास में डाल लूँगी। आप चाहें तो इसको किसी अलग बर्तन में भी छान सकते हैं और उसके बाद आप ग्लास में सर्व करें।
मम्मी।
ये हमारा litchi shake बनकर रेडी हो गया है। I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।